गूड मॉर्निंग फ्रेंट्स वेलकम टू टीचिंग गरू तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे फ्लेंच कॉपलिंग के बारे में इससे जो हमारी प्रीविश वीडियो जो डीफरेंट हमारे पास कॉपलिंग होती है मनें मफ कम्प्ल ​​ंँग होगी उसके वारे में बात किसे अगर आप ने वह विडियो नहीं देखीव मिल जाएगी आप वह वह से जा करें के बात किया आज की में बबात करेंगे दो कप प्लिंग के बारे में बात ऑखनगे कियों किसे था इसका उसे कांपमल करती है तो देखिए, flange coupling ऐसे यहाँ पर होगी, flange लगे होगे, flange क्या होता है, आगे यहाँ पर एक circular जो disc है, वो इसके साथ attach होती है, यहाँ पूरी यह होती है, यहाँ आगे इसको लगे होती है, इसको flange बोलते हैं, यहाँ पर driven shaft लगी होती है, एक तरफ हम driven shaft लगाते हैं, दूस लगाते हैं, और दो flange को nut और bolt की help से हम join कर देते हैं, और यह hub है, हमारे जिसके अंदर हम driver और driven shaft है, वो लगाते हैं, तो कीका हमने देख लिए कि fix करते हैं, coupling को shaft के अंदर, जिससे की, और उसके बाद वो move ना करें, और बाद में हम bolt कर देते हैं, इन दोनों को एक दूसर के साथ, तो gear coupling के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, कि gear coupling में देखिए, ऐसे जो gear system होते हैं, वो एक दूसरे के साथ mash करते हैं, यहाँ पर यह sleeve है, जो की outer cover भी हम इसको बोलते हैं, यह hub है, hub के अंदर हम driving shaft लगाते हैं, एक तरफ से दूसरे तरफ से यहाँ पर driven shaft है, औ देखिए, इन gear coupling, the flange and the hub are different part, assembled together, देखिए, इस में क्या होते है, gear coupling में, जो FLANGE और hub होते हैं, वो दुनों अलग अलग part होते हैं, मगर जो flange coupling होते हैं, उन दोनों में, जो flangebox होते होते हैं, वो एक ही part की बनी होते हैं, पूरी casting होती है, मगर इस में क्या होते है, gear coupling में, दोनों अलग अलग पार्ट होँगे, ठीक है, सिंगल पार्ट होगा, एक दूसरे का सिंगल पार्ट होगा और दोनों को बनाके flange coupling, जो gear coupling है, वो बनती है, the hubber externally splined, but they are so thick and deep that they can regard them as a gear teeth, also the flange of internal teeth, जो flange होते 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 हैं, जो इंटरनल टेथ होते हैं, gear coupling के एकरम बात कर रहे हैं, तो the gear ratio इनके जो 1 ratio 1 में होती है, और एक दूसरे के साथ ही मेश करके चलते हैं, single joint gear coupling are limited to lower angular misalignment, जो single joint gear होते हैं, उसमें थोड़ी सी misalignment भी, angular misalignment होती है, और gear coupling का हम काँ पे इस्तमाल करते हैं, heavy duty application में हम gear coupling का इस्तमाल करते हैं, जहां पर हमने ज़्यादा torque की हमें जूर्थ पड़ती है, उसके बाद यहां पर देखिए, इसकी AQ diagram कीड कपलर है, जहां पर की लगाई हुए है, ताकि जो हमारी shaft है, वो move ना करें, ठीक है, ग्रूव कटे जाते हैं, shaft के अंदर, जो fixed part होता है, उसमें, और key को हम grooves के अंदर डालते हैं, ताकि जो दो पार्ट है, वो अच्छी से lock हो जाएं, next वह हमारी जाती है, friction coupling, friction coupling के बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं, यह friction coupling कैसे work करती है, तो friction coupling में क्या होता है, एक driver plate है, उसके बीच में frictionless material लगा होता है, जो कि friction की वज़े से एक दूसरे के साथ चिपका रहता है, यहाँ पर एक दूसरी तरफ आपके पास driven shaft होगी, ठीक है, यहाँ पर यह motion में रहती है, और यहाँ पर यह stationary है, ठीक है, यह motion में stationary रहेगी आपकी shaft है, तो driven shaft in motion तो driven shaft in motion जब एक shaft move कर रही है है और दूसरी shaft stationary है मगर जब एक दूसरी साथ यह contact में आएंगी तो यह दोनों shaft है move करना शुरू कर देंगी यह होता है इसका meaning की friction coupling का की friction की वज़े से यह rotate कर रही है ठीक है clutch disengage, clutch engage में यह काम आती है अगर clutch को engage और disengage करने तो हम इसका friction coupling का इस्तिमाल करते हैं तो यह थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने तीन तरह की coupling देखी जो कि हमारी flange coupling, gear coupling और friction coupling थी वीडियो चलेगी तो वीडियो को लाग जूरू कीजेगा और जाद अपटेट वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक्यू देखने के लिए